नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। फाइनली यहाँ पे बिहार पुलिस का जो फॉर्म है फिल होना स्टार्ट हो गया है, जिसमें कांस्टेबल के पदों पे भर्ती के लिए जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे फिल किए जा रहे हैं। आज से फॉर्म जो है शुरू हुआ है और एक महीने तक जो है फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ऐसे में आप में से काफ़ी सारे लोग जो है साइबर कैफ़े के दुकान किए हुए हैं, फिर आप खुद अपना फॉर्म फिल करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा। सभी चीज़ों को जो है क्लियर करके बताएंगे, कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, किस तरह से फोटो सिग्नेचर अपलोड करना है, किस तरह से पोस्ट का प्रेफरेंस देना है, सभी जानकारी जो इस वीडियो में क्लियर करके बताया गया है। साथ ही साथ ये जो है केवल इंटर पास के लिए जो है भर्ती है। अगर आप इंटर पास हैं और आपका हाइट और चेस्ट और एज मैच करता है तो आप जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। उसके रिगार्डिंग भी हम आर्टिकल में जानकारी देंगे, जिसके माध्यम से आप उसको देख सकते हैं कि आपका हाइट चेस्ट कितना होना चाहिए और आपका एज कितना होना चाहिए। एज बहुत ज़्यादा मायने रखता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको easy to net dot com पर आना है। यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर यहाँ पे भी हम लिंक उपलब्ध करा देंगे बहुत जल्द। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है आर्टिकल खुलेगा, इसमें जो है सभी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा। देखिए, आज से जो है इसका फॉर्म फिल स्टार्ट हुआ है और बीस सात तक जो है फॉर्म को फिल किया जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं कि इनको कितना एप्लीकेशन फ़ी देना है, उसके रिगार्डिंग भी यहाँ पे जानकारी दी गई है। टोटल कितना पोस्ट है, क्वालिफिकेशन क्या है। अगर आप इंटरमीडिएट पास है तो यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे हाइट के रिगार्डिंग भी जानकारी दी गई है और इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाकर सभी जानकारी दे दिया है, तो उस जानकारी के रिगार्डिंग हम बात नहीं करेंगे, केवल जो है फॉर्म फिल करके दिखाएंगे, ठीक है। तो नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि लिंक जो है इसका एक्टिवेट कर दिया गया है, तो आपको यहाँ पे क्लिक here के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है central selection board of constable Bihar Patna का जो ऑफिशियल पोर्टल है इस तरह से आएगा। यहाँ पे इसका जो एडवर्टाइजमेंट है आप इसको डाउनलोड करके रीड कर सकते हैं, बट इस पर तो मैंने वीडियो बना ही दिया है, इसको रीड करने की आवश्यकता नहीं है। सबसे पहले जो है आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना होगा, ठीक है। तो स्टेप वन में रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ आपको जो है निर्देश दिए जाते हैं, जिसको आपको आ, मतलब यहाँ पे पढ़ना होगा कि टेंथ के सर्टिफिकेट के हिसाब से जो है आपका नाम वगैरह वगैरह लिखना है और उसमें मिस्टर मिसिस श्रीमती वगैरह वगैरह नहीं लगाना है, ठीक है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी बिहार पुलिस सिपाही की तैयारी करना चाहते हैं तो हम आपको बेस्ट बुक के बारे में बताने जा रहे हैं, जो कि चक्षु प्रकाशन के द्वारा प्रकाशित किया गया है। और यहाँ पे देखेंगे तीन हज़ार प्लस जो है आपको यहाँ पे ऑब्जेक्टिव टाइप जो है क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिलेंगे। पाँच जो है सॉल्व पेपर भी यहाँ पे मिलेगा। और ये जो है लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है इस बुक को बनाया गया है, जिसके माध्यम से आप बिहार पुलिस सिपाही की तैयारी कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ इसका जो है प्रैक्टिस शीट भी आता है, ठीक है, इसको भी आप ऑर्डर कर सकते हैं, जिससे अपना जो तैयारी है और भी एडवांस लेवल पे कर सकते हैं। तो मैंने जो है इन बुक का लिंक और प्रैक्टिस शीट का जो लिंक है DESCRIPTION बॉक्स में दिया हुआ है, जहाँ से AMAZON FLIPKART के माध्यम से इस बुक को परचेज कर सकते हैं, या फिर इसका जो नज़दीकी कोई भी पुस्तक का दुकान है वहाँ भी जाकर चक्षु प्रकाशन का बुक जो है आप खरीद सकते हैं। और ये जो है केवल भारत के नागरिक जो है यहाँ पे फॉर्म को फिल कर सकते हैं। आप इसको Hindi English दोनों में पढ़ सकते हैं।
यहाँ पे देख सकते हैं कि पुरुष के लिए यहाँ पे बोला गया है कि न्यूनतम कितना रहना चाहिए, अधिकतम कितना रहना चाहिए। मतलब ये जो है आपका जो गैर शिक्षक है ना, उनके लिए यहाँ पे बोला गया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे और देखने के बाद यहाँ पे आप एक बार इसको देख लीजिएगा, एप्लीकेशन फ़ी वगैरह वगैरह, वैसे तो मैंने सब बता ही दिया है। यहाँ पर टिक करना है, proceed to register and registration and payment का ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो एक फॉर्म खुलेगा। इस फॉर्म में सबसे पहले आप कौन से पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली जो है कांस्टेबल यहाँ पे ले लेगा। एप्लीकेंट का जो है फुल नेम लिखना है, जैसे कि उसका first name, middle name, surname. उसके बाद यहाँ पे बताना है कि आप इंडियन है, ठीक है, इंडियन ही आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है, ठीक है, और यहाँ पे एक ईमेल आईडी डालना है। दोनों को जो है सही सही से भरिएगा क्योंकि इससे ही आपका आगे चल के कम्युनिकेट किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे क्या आप बिहार के डोमिसाइल है तो यस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे यस करेंगे तो पूछेगा कि आप जो है आ, कौन से कैटेगरी से आते हैं, तो यहाँ पे अपना जो कैटेगरी है उसको यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे देखिए हमने ईबीसी सेलेक्ट किया हुआ है, तो बोला हुआ है कि you selected EBC category, please make sure to submit relevant certificate at the documents verification, यानी कि जो अपने सर्टिफिकेट सेलेक्ट किया हुआ है वो सर्टिफिकेट जो है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में देना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट अप्लाई जेंडर आपको बताना होगा कि आप मेल हैं कि फीमेल हैं, तीनों लोग जो है फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है एप्लीकेंट का डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है कि उसका डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो इस कैलेंडर के माध्यम से आप जो है चूज करेंगे। तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली जो है आपका यहाँ पे एज ले लेगा, तो इससे आप देख लीजिएगा कि आप जो है फुलफिल कर रहे हैं कि नहीं। अब यहाँ पूछ रहा है कि क्या आप बिहार के होम गार्ड तो नहीं ना है, तो आप यहाँ हैं तो यस करेंगे, उसकी जानकारी भरेंगे, नहीं है तो नो करेंगे, और नो करने के बाद यहाँ पे प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपने जो भी जानकारी यहाँ पे दिया हुआ है वो जानकारी आपको देखने को मिलेगा। एक बार इसको चेक करना है, यहाँ पे घोषणा देना है और यहाँ पे आपको कैप्चा मिल रहा होगा। अब यहाँ पे आपको जो है पेमेंट करना है, ठीक है। इसमें एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ से एडिट कर सकते हैं, और यहाँ पे जो भी आपका कैटेगरी है उसके हिसाब से आपको पेमेंट करना होगा। तो यहाँ पे मेक पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे पूछ रहा है कि आपने जो है डिटेल्स को वेरीफाई कर लिया है, आपको ओके करना है, फिर यहाँ पे ओके करना है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको जो है पेमेंट करना है, तो पेमेंट आप जिससे भी चाहें कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए debit card, internet banking, UPI से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो जिससे भी आप पेमेंट करना चाहते हैं पेमेंट करेंगे। तो चलिए मैं फटाफट यहाँ पे पेमेंट कर लेता हूँ। इस तरह से आपका जो पेमेंट है यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा और आपको जो है एक रजिस्ट्रेशन आईडी यहाँ पे दे दिया जाएगा, जिसको आपको इन फ्यूचर के लिए कॉपी कर लेना है, ठीक है। का ऑप्शन मिल रहा है click here to download payment receipt, इस पर क्लिक करके अपना पेमेंट रिसिप्ट भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड टू एप्लीकेशन फॉर्म के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे ओके करना है, ठीक है। अब यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे सभी जानकारी आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको घोषणा देना है और proceed to fill application form के ऑप्शन पे क्लिक करना है।
अब यहाँ पे आपको जो है पोस्ट का प्रीफरेंस देना होगा, जैसे कि इसमें देख सकते हैं कि तीन प्रकार का जो है इसमें जिला पुलिस होता है, विशेष सशस्त्र पुलिस होता है और यहाँ पे अदर यूनिट होता है, ठीक है। तो जिसके लिए भी आप अप्लाई करना चाहते हैं उसको फर्स्ट प्रायोरिटी देंगे, उसके बाद यहाँ पे सेकेंड प्रायोरिटी देंगे और उसके बाद यहाँ पे थर्ड प्रायोरिटी देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे फादर का नेम आपको लिखना है, मदर का नेम लिखना है, आपका शादी हुआ है कि नहीं हुआ है उसको बताना है। फिर यहाँ पे आधार नंबर आपको लिखना है, आधार नंबर ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसको छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे पहचान चिन्ह आपको लिखना है, जैसे कट तिल का निशान होता है उसको लिखना है। बाद यहाँ पे फ्रीडम फाइटर आप हैं तो यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल्स यहाँ पे देना होगा कि आपने जो है टेंथ कौन से बोर्ड से पास किया हुआ है। तो यहाँ पे बताना होगा कि आपने जो है कौन से बोर्ड से टेंथ पास किया हुआ है, उसका मार्कशीट नंबर क्या है, ठीक है। और वो जो है कब इशू हुआ है, आपका जो भी मार्कशीट है ना वो कब इशू हुआ है नीचे आपको देखने को मिल जाएगा, उसके हिसाब से जानकारी भरनी है। फिर इंटर का यहाँ पे जानकारी आपको भरना है कि इंटर जो है आपने कौन से बोर्ड या फिर यूनिवर्सिटी या फिर इंस्टीट्यूट से किया हुआ है। फिर उसका मार्कशीट नंबर, जो भी पासिंग सर्टिफिकेट नंबर या फिर मार्कशीट नंबर है वो क्या है। उसके बाद यहाँ पे मार्कशीट इशू डेट क्या है या फिर सर्टिफिकेट इशू डेट क्या है वो आपको बताना है, ठीक है। उसके बाद अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है तो उसकी जानकारी आप दे सकते हैं, बट नहीं किया हुआ है तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन किए हुए तो उसको भी जानकारी आप यहाँ पे देंगे, बट छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो है आपको एड्रेस डिटेल्स भरनी होती है, जैसे कि आपका जो परमानेंट एड्रेस है और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस है वो दोनों आपको फिल करना होता है। जैसे कि नंबर क्या है, स्ट्रीट मोहल्ला क्या है, विलेज टाउन क्या है, पोस्ट ऑफिस क्या है, स्टेट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट को आप सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पिन कोड लिखेंगे और दोनों सेम है तो यहाँ पे यस करेंगे तो आपका जो है सेम हो जाएगा। उसके बाद नीचे आएंगे तो पूछेगा कि इस तरह की जानकारी, मतलब कि आपको कभी यूपीएससी, एसएससी और एसपीएससी और एनी रिक्रूटमेंट बोर्ड से जो है आ, किसी प्रकार का जो है यहाँ पे आ, किया गया है तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे देंगे। सब में नो नो ही करेंगे आप, ठीक है, नो नो ही करेंगे। और उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे जो है फ़ोटो और सिग्नेचर आपको अपलोड करना है। तो फ़ोटो का इंस्ट्रक्शन यहाँ पे दिया गया है कि आपका जो फ़ोटो है वो कलर में होना चाहिए, पासपोर्ट साइज में, ठीक है। और वो जो है दो महीना से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। और उसका जो फ़ोटो है ना बहुत साफ़ सुथरा और क्लियर गुड क्वालिटी में होना चाहिए और जेपीजी फॉर्मेट में रहेगा, सत्तर के बी से कम रहेगा, ठीक है। यहाँ पे ये भी बोला गया है कि आपका जो है दोनों जो है कान क्लियर जो है विजिबल होना चाहिए फोटोग्राफ में। जैसे कि इस तरह से देख सकते हैं, ये वाला फोटोग्राफ यहाँ पे दिखाया गया है, ठीक है। इस तरह से फोटोग्राफ होना चाहिए। और किसी प्रकार से फोटो वगैरह वगैरह चश्मा वगैरह वगैरह लगाकर जो फोटो आप नहीं खिंचवाएंगे, एकदम क्लियर फोटो आपका होना चाहिए। फोटो अपलोड करने के लिए चूज फाइल का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, फोटो जो है अपना अपलोड कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है सिग्नेचर अपलोड करना है। सिग्नेचर भी बोला गया है कि वाइट पेपर पे ब्लैक पेन से होना चाहिए, ठीक है। और जेपीजी में 25 के बी से कम इसका जो है फोर जो फाइल साइज़ है होना चाहिए। तो यहाँ पे जो है आपको English में और यहाँ पे Hindi में सिग्नेचर अपलोड कर देना है।
तो यहाँ पे अपलोड करने के बाद आप जो है प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो है पूरा जानकारी यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसको एक बार आप वेरीफाई करेंगे और चेक करेंगे कि आपका जो भी जानकारी है वो जानकारी सही है कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेंगे और देखने के बाद सभी जानकारी सही है तो ठीक है, नहीं है तो आप यहाँ पे एडिट डिटेल्स का ऑप्शन पर क्लिक करके एडिट भी कर सकते हैं। तो मुझे लग रहा है कि सभी जानकारी सही है तो यहाँ पे मैं टिक करूँगा और यहाँ पे जो भी कैप्चा आपको देखने को मिल रहा है इस कैप्चा को आपको फिल करना है। जिस तरह से लिखा हुआ है उस तरह से आपको बस यहाँ पे टाइप करनी है और उसके बाद यहाँ पे सबमिट एप्लीकेशन के ऑप्शन पे क्लिक करने से पहले जानकारी एक बार ज़रूर चेक कर लेनी है। तो जैसे ही सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो पूछेगा कि आपने डिटेल्स को वेरीफाई कर लिया है तो ओके करेंगे। उसके बाद बोलेगा कि आप सबमिट करना चाहते हैं तो ओके करेंगे। तो आपका जो एप्लीकेशन है यहाँ पे इस तरह से सबमिट हो जाएगा। इसका जो प्रिंट है आप यहाँ पे ले लीजिएगा, इस तरह से प्रिंट आप ले लेंगे एप्लीकेशन का, ठीक है। और इसको आप प्रिंटर से प्रिंट कर लेंगे या फिर इसको सेव कर लेंगे। तो इस तरह से जो है फॉर्म को अप्लाई करना है। अब यहाँ पे एप्लीकेशन का जो स्टेटस है उसको चेक करना है तो बैक आएंगे, ठीक है। और आने के बाद फिर से इस लिंक पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जो है व्यू एप्लीकेशन स्टेटस का एक बटन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे अपना जो है रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर मोबाइल नंबर डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, कैप्चा को डालेंगे और सबमिट करेंगे। तो जैसे ही सबमिट करेंगे तो आपके सामने जो है एप्लीकेशन स्टेटस में इस तरह से डिटेल्स दिया दे देगा कि आपका जो एप्लीकेशन है यहाँ पे और फिल हो चुका है। देख सकते हैं कि आपने जो है सबमिट कर दिया है। यहाँ से आप प्रिंट ले सकते हैं और यहाँ से अपने एप्लीकेशन को चाहे तो कैंसिल भी कर सकते हैं। आपने देखा है कि मैंने आपको क्लियर करके बता दिया कि बिहार पुलिस का जो कांस्टेबल की फॉर्म फिल हो रही है किस तरह से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी मिस्टेक आपको नहीं करना है, पूरी जो है सही तरह से फॉर्म को फिल आउट करना है। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।